भारत के पहले प्रधानमंत्री का नाम तो सबको पता है, ये बताओ भारत के दूसरे प्रधानमंत्री का नाम क्या था?
गुलजारी गुलजारी लाल नंदा।
आता है। कौन सा जानवर है जो पानी नहीं पीता है?
कंगारू।
कनाडा के?
तवा।
श्रीलंका के?
कोलंबो।
असम के राजधानी?
तेजपुर।
मध्य प्रदेश के?
भोपाल।
पंजाब के? पंजाब के?
चंडीगढ़।
अच्छा, आ, भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन थी?
गडगडी।
आ, एशिया महाद्वीप में कुल कितने देश हैं? एशिया महाद्वीप में कुल कितने देश हैं?
चालीस।
अड़तालीस। नटराज मंदिर कहाँ स्थित है?
चेन्नई में।
हैगिंग हैगिंग गार्डन कहाँ स्थित है?
मुंबई में।
आ, उसके बाद से भारत का राष्ट्रीय मिठाई क्या है? राष्ट्रीय मिठाई?
जलेबी।
भारत का राष्ट्रीय पशु?
टाइगर।
और थैंक यू.
क्या उम्र है इनकी?
इनकी दो साल तीन महीना है।
दो साल तीन महीना, यानी कि चौबीस तीन सत्ताईस महीने के हैं केवल। सत्ताईस महीनों में इन्होंने इतनी सारी इतने सारे सवाल तैयार कर रखे हैं। इनको बहुत ज़्यादा नॉलेज है, जीके की बेतहाशा नॉलेज लेकर बैठे हैं। ऐसा कैसे हो सकता है, यकीन नहीं होता। ये तो छोटे मियाँ हैं, लेकिन बड़े मियाँ सुभान अल्लाह हैं। इनसे भी बात करते हैं। क्या नाम है आपका?
जोर से बोलिए।
श्याम।
हैं?
श्याम सुंदर।
श्रेयांश?
श्याम सुंदर।
श्याम सुंदर बता रहे हैं। अरे वाह, जितने जितने इनको सवाल तैयार हैं उतना ही इनका सुंदर नाम भी है। गोरखपुर से बिहार आए हैं और बिहार का ये गोपालगंज का इलाका है और गो, गोपालगंज जब हम आते हैं तो हमारी मुलाकात होती है गूगल बॉय से। इनका नाम जान लेते हैं। जिन जिन्हें हमने पहले दिखाया वो छोटे मियाँ थे, ये बड़े मियाँ हैं। आपका क्या नाम है?
आशीष कुमार।
आशीष कुमार नाम है। इनका कॉन्फिडेंस देखिए कितना ज़्यादा है और बेहतरीन जवाब भी देते हैं। बिहार से आते हैं, बिहार का प्रकरण भी बहुत ज़्यादा चल रहा है, सब लोग सोनू को दिखा रहे हैं। सोनू के अलावा बिहार में और भी ऐसे सोनू हैं जो अपनी आ, बिहार में बहुत से ऐसे सोनू हैं जो अपनी लड़ाई लड़ रहे हैं, जिनको अच्छी शिक्षा नहीं मिल पा रही है, अच्छी व्यवस्था नहीं मिल पा रही है। लेकिन आज जो गूगल बॉय हैं इनसे हम बात करते हैं। आशीष जी, ये बताइए बिहार का प्राचीन नाम क्या था?
बिहार का पटना मगध।
मगध। अरे वाह, क्या बात है। तो आप समझिए इस चीज़ को कि नहीं बिहार का प्राचीन नाम पता है। ये बताइए स्कूल जाते हैं कि नहीं?
नहीं।
स्कूल नहीं जाते हैं?
नहीं।
क्या बात कर रहे हैं, स्कूल नहीं जाते हैं?
नहीं।
अरे हैं,
चलिए नहीं नहीं सिर्फ़ घर पे पूछे।
केवल सिर्फ घर पे पढ़ते हैं। अच्छा, और इतना कुछ आपको पता है, गूगल बॉय हैं आप तो।
हाँ।
हम्म, समझिए, एक सोनू हैं जो बिहार की शिक्षा व्यवस्था को लेकर बिहार के मुख्यमंत्री के सामने जाते हैं और अपनी बात रखते हैं। उसके बाद उन्हें तमाम स्ट्रीम मीडिया से लेकर पता नहीं कौन-कौन उन्हें पिछले छः से सात दिनों से लगातार चला रहा है। एक ये बच्चा है जो बिहार का, बिहार के गोपालगंज का है, जो कि स्कूल नहीं जाता है, फिर भी इसके अंदर इतनी काबिलियत है, इतनी क्षमता है। बाबू, हम तुमसे कुछ सवाल करेंगे, उनके जवाब दोगे तुम?
हाँ।
हम्म, पक्का?
हाँ।
हम्म, सारे दे लो, सारे सवालों के जवाब दोगे आप?
हाँ।
हम्म, चलिए पूछते हैं इनसे, कुछ सवाल पूछते हैं, देखते हैं कि इन्हें कितना आता है, क्योंकि मुझे अपना बचपन याद आता है जब, उम्र क्या है आपकी?
छः साल।
देखिए, अभी मात्र केवल छः साल के हैं और जब हम छः साल के थे तो मुझे नहीं याद है कि मुझे उस समय कुछ याद भी था, आ, क्योंकि ज़्यादा कुछ तो मुझे याद नहीं रहता था। पढ़ाई में हम बहुत पीछे थे। इनसे बात करते हैं, इन्हें क्या क्या याद है। अच्छा, आशीष से कुछ सवाल करते हैं और देखते हैं इन्हें सवालों के जवाब आते भी हैं या नहीं, या केवल नाम के ही गूगल बॉय हैं। आशीष, भारत के पहले प्रधानमंत्री का नाम तो सबको पता है, ये बताओ भारत के दूसरे प्रधानमंत्री का नाम क्या था?
गुलजारी गुलजारी लाल नंदा।
हैं?
हाँ।
अरे वाह, क्या बात है। इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था?
भगत सिंह।
अरे वाह, क्या बात है, गजब। पीने के पानी में कौन सी चीज मिलाई जाती है?
क्लोरीन गैस।
अरे वाह। देखिए, कुछ सवाल हैं जो हमने तैयार किए हैं और इतने सवालों के जवाब तो हमें खुद नहीं पता है, और जब हम छोटे थे तो हमें एक भी सवालों के जवाब शायद नहीं पता थे, लेकिन इन्हें बहुत कुछ याद है। अच्छा, ये बताओ, सूर्य से किरण को धरती पर आने में कितना समय लगता है?
आठ मिनट बाईस सेकेंड।
क्या बात है। सबसे महंगा धातु कौन सा है?
प्लेटिनम।
अरे वाह, क्या बात है। कौन सा जानवर है जो पानी नहीं पीता है?
कंगारू।
विश्व में प्रथम रेलगाड़ी कब चली?
सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन में मुंबई और ठाणे के बीच।
हम्म, भारत में पहली ट्रेन आप बता रहे हैं कि 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को चली थी। चलिए कोई बात नहीं। देश में कौन से प्रधानमंत्री थे जिनकी मृत्यु विदेश में हुई?
लाल बहादुर शास्त्री के।
अरे वाह। सबसे ज्यादा सोना कहाँ मिलता है?
सबसे ज़्यादा सुना लंदन और न्यूयॉर्क में।
हैं?
लंदन और न्यूयॉर्क में।
हाँ, वहाँ सबसे ज्यादा सोना मिलता है।
हाँ हाँ।
पक्का? हाँ, पिताजी से भी पूछेंगे आपके। <laughs> हाँ, अच्छा ये बताइए, जो हम हाथ में लिए हुए लिए हुए हैं मोबाइल, ये मोबाइल फ़ोन का आविष्कार किसने आ, किसने किया था?
मार्टिन कपूर में।
अरे वाह। और बैटरी का आविष्कार किसने किया था?
ओल्टा।
अरे वाह। अच्छा ये बताओ, मनुष्य के खून में कौन सा धातु होता है?
आयरन।
गजब, मतलब सवाल मैंने लिख रखे हैं और ऐसे ऐसे सवाल तैयार करके लाया था कि मैं सोच रहा था कि आज गूगल बॉय को फेल कर दूंगा, आज दिखा दूंगा कि गूगल बॉय गूगल बॉय नहीं है, इनको कुछ नहीं आता है, लेकिन ये हमारे सारे सवालों के सही जवाब दे रहे हैं और बिहार की धरती में हम हैं। अच्छा ये बताओ, महात्मा गांधी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कब बने?
बेलगांव अधिवेशन उन्नीस सौ चौबीस कर्नाटक में।
क्या कहें, समझ में समझ में ही नहीं आ रहा है। कांग्रेस के प्रथम आ, अच्छा ये बताओ, कांग्रेस के प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष कौन था? ये जो सवाल है हो सकता है कुछ कांग्रेस के कार्यकर्ताओं को भी ना पता हो, संगठन वालों को भी ना पता हो। फिर से सवाल रिपीट कर देते हैं, देखते हैं इनको पता है कि नहीं पता है। कांग्रेस के प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष कौन थे?
दार्जिलिंग।
क्या बात है यार। डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ पर है?
जेनेवा में।
बेधड़क आवाज, बेबाक आवाज, बिंदास आवाज, अलग ही कॉन्फिडेंस है आशीष के अंदर नजर आता है। अच्छा, विश्व का सबसे अमीर देश कौन सा है?
USA.
हम्म
USA Dubai, USA Dubai, Kuwait, Bahrain.
अच्छा, और सबसे गरीब देश कौन सा है विश्व का?
Bangladesh, Bhutan, Ethiopia.
क्या बात है। देश की पहली महिला आईपीएस ऑफिसर कौन थी? कौन थी?
देश देश की
हम्म
फिर से पूछिए।
आ, देश की पहली महिला आईपीएस ऑफिसर।
किरण बेदी।
हाँ, क्या बात है। भारत की पहली महिला राज्यपाल?
सरोजिनी नायडू।
अरे वाह। और नोबेल पुरस्कार पाने वाली पहली महिला कौन थी? पहली भारतीय महिला?
पहले भारतीय नोबेल पुरस्कार पाने प्रथम भारतीय महिला मदर मदर टेरेसा।
हम्म क्या बात है। आखिरी सवाल, ईमेल के जन्मदाता कौन थे?
रे टॉमलिंसन को।
क्या बात है, गजब है इनकी काबिलियत, इनके अंदर बहुत क्षमता है। और इस चीज़ को आप समझिए कि ये उम्र इनकी केवल अभी छः साल है और छः साल में इन्हें सब कुछ याद है। आप इनसे कोई भी सवाल करिए, इनके पास हर सवाल का जवाब है। हमने केवल आपको इनसे केवल बीस या तीस सवाल किए होंगे मुश्किल से, लेकिन इनसे आप कोई भी सवाल कर सकते हैं। इनके पिताजी से भी मुलाकात करते हैं, आप भी आ जाइए।
क्या नाम है आपका?
जी, मेरा नाम धर्मेंद्र राम है और मैं सबसे पहले आपके चैनल के माध्यम से जितने भी गार्जियन तुल्य देख रहे हैं, मैं सभी को कोटि कोटि प्रणाम करना चाहता हूँ।
हाँ। हम्म।
जी अ, जी मेरे दो बच्चे हैं।
कितने बच्चे हैं आपके? दोनों बेटे ही हैं?
जी जी।
छो, एक छोटे मियाँ हैं, एक बड़े मियाँ हैं, है ना?
जी
छोटे मियाँ से भी जब हम बात करते हैं तो उनके पास भी कई सारे सवालों के जवाब होते हैं, और बड़े मियाँ के तो कहने ही क्या, इनको तो सभी कुछ आता है।
जी, इनको देख देख के वो भी सीख जाता है।
हाँ।
मैं जब इसको पढ़ाने बैठता हूँ ना तो वो भी पास में बैठता है, तो इसको इसको देख के वो भी सीख जाता है।
हम्म। बिल्कुल, संगत का असर होता है और इसीलिए कहा भी जाता है कि अगर आप किसी अच्छी संगत के साथ समय बिता रहे हैं तो उसका रंग जरूर चढ़ेगा, है ना?
जी जी।
तो बड़े बेटे को देखकर छोटा बेटा भी सीख रहा है।
जी जी जी।
आप, आपने चुनाव भी लड़ा है अभी हाल फिलहाल।
जी, ये सब भगवान की कृपा और आप लोगों का आशीर्वाद है।
हाँ। बच्चे की वजह से जीते हैं चुनाव क्या?
जी, बच्चे का बच्चे के बच्चे के चलते मैं चुनाव जीता हूँ और ये माँ थावे वाली कृपा से जी।
अच्छा, एक सवाल है हमारा कि बच्चे को स्कूल क्यों नहीं भेजते हैं?
देखिए सर, स्कूल भेजूंगा क्योंकि अभी जो अभी 6 साल के हैं इसलिए नहीं भेजता हूँ, और जब ये कुछ और पढ़ लेगा तब भेजूंगा स्कूल।
अच्छा, अभी छः साल के हैं इसलिए। अच्छा, मतलब अभी बता रहे हैं कमी है पढ़ाई में, अभी और पढ़ाएंगे बच्चे को तब जाके स्कूल भेजेंगे।
जी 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 जी, क्योंकि ज, मैं इसको इतना ज़्यादा
हाँ।
मेरा यही सपना है कि सर ये वर्ल्ड में नाम करे।
अच्छा, ये बताइए, बच्चे को तो अभी से इतना कुछ आता है, इतना पढ़ा कर कौन से स्कूल भेजेंगे? कोई भी स्कूल है बिहार में ऐसा?
<laughs> स्कूल तो सर है क्योंकि शिक्षक हैं, पढ़ाते भी हैं, चाहे वो सरकारी स्कूल के हों चाहे प्राइवेट स्कूल के हों, सभी अच्छे शिक्षक हैं।
हम्म। हाँ। हाँ।
अब कहने का मतलब यह है कि ये लड़का इसलिए नहीं जाता है क्योंकि अभी इसकी उम्र जाने की नहीं है स्कूल, अभी जाएगा 7 साल या 8 साल के बाद स्कूल।
हम्म। हाँ। हमने तो बिहार की जो स्कूल देखे हैं, खस्ता हाल व्यवस्था में ही कुछ देखे हैं, कुछ अच्छे स्कूल भी होंगे, लेकिन अधिकतर जो हमने नज़र डाली है वो खस्ता हाल स्कूल, शिक्षा व्यवस्था यहाँ पर कम नज़र आती है बिहार के अंदर।
जी। जी, वो वो थोड़ा आ, सरकार आ, सरकार ये सब चिंता सरकार की है, लेकिन आ, हम एक ये नहीं कह रहे हैं कि सरकारी स्कूल में पढ़ाई नहीं होता है, होता है, लेकिन ये हमारा बच्चा जो है सरकारी स्कूल में ही जाएगा पढ़ने, या फिर हम सरकार से निवेदन करते हैं कि आ, मेरा भी लड़का को आ, कहीं ना कहीं अच्छे स्कूल।
हम्म। हम्म। बाबू, क्या बनना चाहोगे बड़े होके?
डीएम।
डीएम? डीएम क्या होता है?
डीएम का मतलब क्या होता है?
डीएम का डीएम का मतलब डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट।
अरे वाह, तो डीएम बनोगे बड़े होके?
हाँ।
हम्म, क्या करोगे, देश की सेवा?
हाँ।
बता रहे हैं जब बड़े हो जाएंगे तो डीएम बनेंगे और देश की सेवा करेंगे। उम्र केवल छः साल है और गोपालगंज का ये क्षेत्र है और इनके पिताजी से भी हमने बात करी और ये छः साल के मात्र हैं और इनके अंदर अद्भुत प्रतिभा है और प्रतिभा के धनी हैं और ऐसी प्रतिभाएं बहुत कम जन्म लेती हैं और बिहार में अक्सर लेती हैं। बिहार में आपको ऐसी हैं?
सर मैं पढ़ लिख कर डीएम बनना चाहता हूँ और फ्री में तो लोग सब कुछ देते हैं लेकिन एक शिक्षा नहीं देंगे।
शिक्षा नहीं देते हैं। और शिक्षा
शिक्षा ही एक शिक्षा ही एक
ऐसा चीज़ है।
शिक्षा ही एक ऐसा चीज़ है कि वो सवालों को पैदा करती है।
वाह।
क्या बात। शिक्षा ही एक ऐसी चीज़ है जो सवालों को पैदा करती है और उम्र केवल छः साल है और सोच को इनको इनके सलाम है कि छः साल का बच्चा इस तरीके की सोच रखता है। कह रहे हैं कि फ्री में तो सब कुछ मिलता है लेकिन बिहार में शिक्षा नहीं मिलती है, तो बच्चे को शिक्षा चाहिए और इनका कहना है जब ये बड़े होंगे, शिक्षा हासिल करेंगे, तभी तो इस देश से, यहाँ की सरकारों से सवाल कर पाएंगे। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर बताइएगा। वीडियो जर्नलिस्ट उज्जवल सिंह के साथ मैं जितेश सिंह चौहान।